हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल राइस आफ जर्नी पर पिछली वीडियो में आपने देखा हम आपको लखनाओ के हन्मत धाम मंदिर में लेकर गए इसके बाद हम आये हैं लखनाओ के गोमती रिवर फ्रेंट में जो लखनाओ का बेहती खुबसूरत पार्क है तो चलिए इस वीडियो में आपको घुमाते हैं लखनाओ का गोमती रिवर फ्रेंट गोम्ती रिवर फ्रेंट में एंट्री करने के लिए आपको 10 रुपे का टिकट लेना होगा रिवर फ्रेंट को 2016 में गोम्ती नदी के किनारे बनाया गया था इसको लंदन के तेम्स नदी के अधार पर तयार किया गया यह पार्क सुभा के 6 बजे से रात के 10 बजे तक लोगों के लिए खुला रहता है रिवर फ्रेंट लखनाओं का एक बेहधी खुबसूरत सा पार्क है यहाँ पर अक्सर लोग वीडियो शूट, फोटो शूट और इंस्टाग्राम पे रिंस बनाने के लिए आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करिएगा आगे लखनाओं ट्रेवल सिरीज के बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आने वाले हैं इस पार्क में कई बॉलिवूड मुवी का कुछ सीन सूट किया जा चुका है आइश्मान खुराना की बाला मुवी का एक सीन इस पार्क में सूट हुआ था 2019 में आई मुवी पती पत्नी और वो मुवी का भी एक सीन यहां सूट हुआ था और बहुत से वेब सेरीज की सूटिंग यहां पर होती रहती है अगर आप लखनव घुमने आ रहे हैं तो एक बार इस जगे पर विजिट जरूर करिएगा झाल झाल यह जगा देखने में बहुत ही खुबसूरत लगती है यहां पर खड़े होकर आप फोटोस क्लिक करा सकते हैं और हमेशा की तरह आज कल के कपल से यह जगा भी नहीं बची आप देख सकते हैं यहां पी अपने प्यार का इजहार लोगों ने किया हुआ है वैसे तो हम दो पहर के दो बजे यहां पर आए लेकिन आपको यहां पर शाम को आना चाहिए क्योंकि यहां पर बहुत सी लाइट्स लगी हुई है और जो शाम को आन होती है तो यहां का व्यू देखने में और ही ज्यादा खुबसूरत लगता है दोस्तों यह बहुत ही खुबसूरत पार्क है इसका उध्गाटन उत्तर प्रदेश के पूरिव मुक्रमंत्री अखलेस यादोजी ने किया था इस जगे के निर्मार के पीछे का जो मुक्ष कारण था वो था बोमती नदी का चिर्णोधार कराना इसी वज़े से इस जगे का निर्मार किया गया यह तो आप समझ सकते हैं कि किसी नदी की किनारे अगर बहुत ही खुबसूरत सा पार्क होगो तो उसकी वज़े से नदी की भी साफसिफाई मेंटेन करी जाएगी इसी वज़े से इस जगे का निर्मार कराया गया सामने आप देख सकते हैं, सुटिंग चल रही है, यहाँ पर अक्सर लोग सुटिंग के लिए आते रहते हैं लोग यहाँ पर पिकनिक मनाने आते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ यहाँ अपना अच्छा टाइम बिता सकते हैं दोस्तों अब देख सकते हैं, यह पार्थ काफी बड़ा हुआ है, और हम काफी आगे तक आच चुके हैं वैसे यह जगा मुच्छी शाम को ही आने लाइक है, क्योंकि यहाँ पर शाम को लाइट जलती होंगी और बहुत से लोग आते होंगे आप चाहें तो इनका फूड ट्रॉड ट्रॉड के बाहर ही आपको खाने पीने के बहुत से इस्टॉल दिखेंगे आप चाहें तो इनका फूड ट्राइ कर सकते हैं फिलाल हम ट्राइ करने जा रहे हैं की सोडा सिकन जी लाइक कर लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर करियेगा तब तक मिलते हैं लखनाव ट्रैवल सिरीज की किसी नई वीडियो में